नमस्कार दोस्तों, आज हम आईएएस प्रीलिम्स परीक्षा 2004 का राजनीति विज्ञान का प्रश्न पत्र हल करेंगे, जो आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आज का पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48, निम्नलिखित सरकारी व्यवस्थाओं में से किसका द्विसदनात्मक एक आवश्यक लक्षण है? इसका राइट आंसर है सी, संघीय व्यवस्था का। संघात्मक शासन व्यवस्था में द्विसदनात्मक एक आवश्यक लक्षण है। उदाहरण स्वरूप अमेरिका में संघात्मक व्यवस्था को अपनाया गया है। वहाँ पर संसद, संघीय संसद के दो सदन हैं। प्रथम अथवा लोकप्रिय सदन प्रतिनिधि सदन, दूसरे सदन दूसरे देश की जनता का प्रतिनिधित्व करता है, और द्वितीय अथवा ऊपरी सदन सीनेट जो राज्यों का प्रतिनिधित्व करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। इसका राइट आंसर है बी, संसदीय सरकार सामूहिक उत्तरदायित्व से संबंधित है। अध्यक्षात्मक सरकार शक्ति पृथक्करण से संबंधित है। संघात्मक शासन व्यवस्था शक्तियों का विभाजन तथा एकात्मक शासन व्यवस्था से संबंधित है। एकात्मक शासन व्यवस्था शक्तियों का केंद्रीकरण से संबंधित है। संसदात्मक शासन व्यवस्था तथा एकात्मक शासन व्यवस्था का सबसे अच्छा उदाहरण ग्रेट ब्रिटेन है तथा संघात्मक शासन और अध्यक्षात्मक सरकार का सबसे अच्छा उदाहरण संयुक्त राज्य अमेरिका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वैत संघवाद का तात्पर्य है। इसका राइट आंसर है डी, राष्ट्रीय और राज्य सरकारों का एक समान कार्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 51, वेबर के अनुसार आधुनिक नौकरशाही निम्नलिखित में से किस प्राधिकार पर आधारित है? इसका राइट आंसर है सी, विधिक तर्क संगत पर। जर्मन समाजशास्त्री मैक्स वेबर ने आधुनिक नौकरशाही के लिए सेवक तंत्रीय विवेक समता के सिद्धांत का प्रतिपादन किया। उसने नौकरशाही के प्राधिकार को विवेक सम्मत वैधानिक बताया और इस व्यवस्था के कुछ निश्चित लक्षण बताए जो सभी व्यवस्थाओं में लागू होते हैं और इसलिए इन मूल विशेषताओं का आदर्श रूप कहा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर्बर्ट मॉरिसन के अनुसार नौकरशाही, इसका राइट आंसर है बी, संसदीय जनतंत्र की कीमत है। प्रश्न की व्याख्या देखेंगे।
नौकरशाही प्रशासन का एक रूप है जिसमें कुशल लोक सेवकों, व्यावसायिक श्रेणी राजकीय मामलों का निष्पक्ष ढंग से प्रशासन करती है और जिसका संगठन पद सोपानात्मक है। मैक्स वेबर के अनुसार नौकरशाही प्रशासन की एक ऐसी श्रेणी है जो कौशल, निष्पक्षता और मानवता के अभाव से ग्रस्त होती है। हर्बर्ट मॉरिसन के अनुसार नौकरशाही संस, संसदीय जनतंत्र की कीमत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इमैनुअल वेलेंस्टीन के कार्य का प्रमुख लक्षण है ए विश्व शांति, बी राष्ट्र, सी प्रादेशिक तंत्र या फिर डी अल्प विकास। इसका राइट आंसर है डी अल्प विकास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित सिद्धांतों में से किसे परिधि के परिधि से आवाज के रूप में जाना जाता है? पहला है आधुनिकीकरण, बी वर्ग संघर्ष, सी निर्भरता, डी साम्राज्यवाद। इसका राइट आंसर है डी साम्राज्यवाद। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। इसका राइट आंसर है डी। एस ए डांगे श्रमिक वर्ग आंदोलन से संबंधित हैं। एस के गोपालन कृषक आंदोलन से संबंधित हैं। चारू मजूमदार सशस्त्र क्रांति से संबंधित हैं। गोदावरी परुलेकर जनजातीय आंदोलन से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित सामाजिक आंदोलनों में कौन सा एक विचारधारागत से अधिक पहचानगत अभियान है? इसका राइट आंसर है सी अनुसूचित जातियों में उपजातियों का आरक्षण संबंधी आंदोलन। प्रश्न की व्याख्या देखेंगे। अनुसूचित जातियों में उपजातियों का आरक्षण संबंधी आंदोलन विचारधारागत से अधिक पहचानगत है। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। इसका राइट आंसर है डी। पैंथर्स आंदोलन है शोषण एवं भेदभाव से संबंधित। चिपको आंदोलन पर्यावरण से संबंधित है। झारखंड आंदोलन राज्य निर्माण तथा तेभागा आंदोलन भूमि किसान से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 58, उग्र नारी अधिकारवादियों की दृष्टि में लैंगिक समानता की प्राप्ति की जा सकती है। ए क्रमिक सुधार से, बी विधायिकाओं में महिला अधिक महिलाओं के निर्वाचन से, सी पितृसत्ता को चुनौती देने से, डी वर्ग संघर्ष से। इसका राइट आंसर है सी पितृसत्ता को चुनौती देने से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उग्र नारी अधिकारवादियों के अनुसार पितृसत्ता को चुनौती देकर लैंगिक समानता प्राप्त की जा सकती है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक किसान आंदोलन नहीं है? इसका राइट आंसर है बी ताबलिक आंदोलन।
ताबलिक आंदोलन किसान आंदोलन नहीं था तथा अन्य तीनों किसान आंदोलन है। खेड़ा आंदोलन, तेलंगाना आंदोलन, तिभागा आंदोलन ये क्या है? किसान आंदोलन से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित गैर सरकारी संगठनों में कौन सा एक केवल मानवाधिकार के समर्थन से संबंधित है? इसका राइट आंसर है सी, एमनेस्टी इंटरनेशनल। निम्नलिखित में से किसे नवीन निर्भरता अधिक महत्व देती है? क्वेश्चन नंबर 61, इसका राइट आंसर है डी, बहुराष्ट्रीय निगमों द्वारा निवेश। बहुराष्ट्रीय निगम ऐसे निजी व्यावसायिक संगठन हैं जिनके कार्य का क्षेत्र एक से अधिक देशों तक फैला हो। साधारणतः ये निर्णय निर्माण विकास राष्ट्रों के उद्यमियों द्वारा स्थापित किए जाते हैं। यहाँ यथेष्ट पूंजी उपलब्ध होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओम्बड्समैन की संस्था सर्वप्रथम निम्नलिखित में से कहाँ स्थापित की गई? ए न्यूजीलैंड में, बी नॉर्वे में, सी फिनलैंड में या फिर डी स्वीडन में। इसका राइट आंसर है डी स्वीडन में। ओम्बड्समैन प्रथा स्कैंडिनेवियन देशों द्वारा विकसित पद्धति है। सर्वप्रथम 1908 में स्वीडन में न्यायिक ओम्बड्समैन की नियुक्ति की गई। डेनमार्क में ओम्बड्समैन की नियुक्ति उन्नीस सौ तिरपन में की तथा फिनलैंड में 1919 में, नॉर्वे में उन्नीस सौ तिरसठ में इस पद को कानूनी कानूनी रूप से मान्यता दी। न्यूजीलैंड संसदीय शासन प्रणाली वाला प्रथम राज्य है जिसने ओम्बड्समैन को उन्नीस सौ बावन में स्वीकार किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से नव यथार्थवाद के सिद्धांत का अग्रणी कौन है? इसका राइट आंसर ए केनेथ वाल्टस। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में नव यथार्थवादी विचारक अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं का विश्लेषण राष्ट्रों की आंतरिक व्यवस्था के स्थान पर अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के संदर्भ में करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सकारात्मक योग वाले खेल में इसका राइट आंसर है बी लाभ और हानि अनिवार्य समान नहीं होते और दोनों ही पक्ष लाभान्वित होते हैं। सकारात्मक योग वाले खेलों में सिर्फ दो खिलाड़ी होते हैं जिनका परिणाम यह होता है कि कि एक की हानियां पूर्ण रूप से दूसरे के लाभ होते हैं। दोनों खिलाड़ियों के खेलों के परिणाम का जोड़ जीरो होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आज का आखिरी क्वेश्चन है, सेलिंग के मिश्रित उद्देश्य खेल की संकल्पना में पूर्णतः कौन से दृष्टिकोण निहित है? इसका राइट आंसर है सी, मनोवैज्ञानिक और समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण। सेलिंग ने 1960 में प्रकाशित अपनी पुस्तक द स्ट्रेटजी ऑफ कॉन्फ्लिक्ट में लिखा है कि अधिकांश अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के लिए कुछ हद तक आपसी सहयोग एवं आपसी विरोध की आवश्यकता होती है। इस उद्देश्य के लिए उसने मनोवैज्ञानिक तथा समाजशास्त्रीय पक्षों का समायोजन करते हुए कई नई संकल्पनाओं का समावेश किया है। इस प्रकार सेलिंग में निर्णय निर्माण प्रक्रियाओं में जटिल मानवीय अनु, अनुभवों का समावेश करके खेल सिद्धांत को काफ़ी हद तक समृद्ध किया है। आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए प्रश्नों के साथ। धन्यवाद।